हेलो दोस्तों, welcome to online study point. दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है, रामबाण साबित हो सकता है, क्योंकि आज इस वीडियो में आपके लिए सुपर हिट Current Affairs 2018 के टॉप 50 क्वेश्चन बताऊंगा। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है काफ़ी चर्चित क्वेश्चन है, 2018 में जितने चर्चित क्वेश्चन थे, और ये जो आपके अपकमिंग एग्जाम होने वाले हैं 2018 में, रेलवे के लिए स्पेशल है ये वीडियो। ग्रुप डी वाले, एलपी टेक्नीशियन वाले वीडियो जरूर देख कर जाएँ। उसके अलावा SSC exam, bank, police exam, जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं, गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि Current Affairs से रिलेटेड पाँच से दस क्वेश्चन हर गवर्नमेंट एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो ये काफ़ी सेलेक्टेड क्वेश्चन है, आप वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो अंत तक देखने के बाद आप खुद ही बोलेंगे कि सर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। तो आप वीडियो को बस पूरा ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, फिर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। काफ़ी सेलेक्टेड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको भी मिस बिल्कुल मत करिए, इग्नोर बिल्कुल मत करिएगा, आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जा सकते हैं, काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा ऐसा मैं उम्मीद रखता हूँ। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। इस चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो घंटी है उसको ऑन कर लें ताकि आपको ऐसी वीडियोज़ रेगुलर मिलती रहे। ठीक है, इस वीडियो की Pdf फाइल आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर लिंक मिल जाएगी आपको, और लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसकी भी लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे भी आपको सारी Pdf फाइल्स मिलती रहते हैं, नोट्स भी मिलते रहते हैं आपको वहाँ पर, तो ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम चैनल। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, भारत के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो भारत के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में दोस्तों किसको नियुक्त किया गया? पंकज सरन को, यानी ऑप्शन डी राइट है, पंकज सरन को। देखिए दोस्तों, वरिष्ठ राजनयिक पंकज सरन को उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। और आपको बता दें कि सरन इससे पहले तो रूस में भारत के राजदूत थे। ठीक है, तो अभी वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जब यहाँ पे राष्ट्रीय उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बात हो रही, तो वर्तमान में जो भारत के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं दोस्तों वो है अजीत डोभाल। कौन है? अजीत डोभाल जी वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, जबकि उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया पंकज सरन को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नियुक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में जो तो आपको बताऊंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का अध्यक्ष इन्हें नियुक्त किया गया है। तो राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का अध्यक्ष दोस्तों नियुक्त किया गया आर के अग्रवाल जी। किसको? आर के अग्रवाल जी को। देखिए दोस्तों, ये सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति आर के अग्रवाल को राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और अग्रवाल ने जो दोस्तों न्यायमूर्ति डी के जैन का स्थान लिया, किसका स्थान लिया इन्होंने? डी के जैन का स्थान लिया है, जो हाल ही में सेवानिवृत्त हुए थे। तो राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग का अध्यक्ष इसको नियुक्त किया गया है, आर के अग्रवाल जी को। ठीक है दोस्तों, आप हमारा Facebook page Like कर लीजिए, उसको वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, या फिर आप अपने फेसबुक ऐप से online study point official search करके जरूर लाइक कर लीजिए। वहाँ पे आपको मैं जनरल साइंस का एक नोट्स प्रोवाइड करने वाला हूँ, कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स हैं दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट वो हैं नोट्स हैं, जो कि रेलवे और एसएससी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। पेज लाइक कर लीजिए, आपको वहाँ भी मिल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, यूएनईपी ने किस हवाई अड्डे को दुनिया के पहले पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा संचालित हवाई अड्डे के रूप में मान्यता दी है? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी ने कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट यानी कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को दुनिया के पहले पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा संचालित हवाई अड्डे के रूप में मान्यता दी गई है। ये आपको याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को दोस्तों दुनिया का पहला पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा संचालित हवाई अड्डा माना गया है। ठीक है, तो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के चौथे डाटा सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी भुवनेश्वर में। ठीक है, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में। देखिए दोस्तों मई 2018 में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के चौथे डाटा सेंटर का उद्घाटन ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर में किया गया और नई दिल्ली, हैदराबाद और पुणे में एनआईसी के डाटा केंद्र पहले से भी मौजूद हैं। तो राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के चौथे डाटा सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? ओडिशा की कैपिटल भुवनेश्वर में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, किन्हें वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए वर्ष का सीएट अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर चुना गया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीएट इंटरनेशनल क्रिकेटर जो चुना गया है, राइट आंसर है ऑप्शन सी विराट कोहली को चुना गया है। ठीक है, देखिए दोस्तों भारतीय क्रिकेट टीम के कैप्टन जो हैं विराट कोहली को वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए वर्ष का सीएट अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर चुना गया है और यह तीसरा अवसर दोस्तों जब उन्होंने यह पुरस्कार हासिल किया है और कोहली को इससे पहले दोस्तों वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह, दो हज़ार तेरह चौदह में पुरस्कार मिल चुका है। तो ये तीसरी बार मिला है किसको? सीएट इंटरनेशनल क्रिकेटर किसे चुना गया है? भारत के कैप्टन विराट कोहली को। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ कि वीडियो अंत तक देखिएगा, नहीं तो आप बहुत ज़्यादा जो तो मिस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं इसमें पूरा सेलेक्ट किया हूँ, काफ़ी मेहनत लगी इसको तैयार करने में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है कि इन्हें वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के लिए वर्ष का तो हो चुका है क्वेश्चन, रिपीट हो गया है। अगला क्वेश्चन है, सीएट के क्रिकेट रेटिंग पुरस्कारों में T twenty bowler of the year award किन्हें प्रदान किया गया है? तो सीएट के क्रिकेट रेटिंग पुरस्कारों में T twenty bowler of the year award किसे प्रदान किया गया है? राशिद खान को, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों अफगानिस्तान के लेग स्पिनर राशिद खान जिन्होंने I P L दो हज़ार अठारह में बेहतरीन प्रदर्शन किया था, T twenty bowler of the year award प्रदान किया गया। तो कहाँ के हैं राशिद खान? अफगानिस्तान के, भी आपको याद रखना है। सीएट क्रिकेट रेटिंग पुरस्कारों में T twenty bowler of the year award किन्हें प्रदान किया गया? राशिद खान को, यानी ऑप्शन डी राइट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, आरबीआई के ने किन्हें अपना पहला चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो कि भारत का केंद्रीय बैंक है, ने अपना पहला चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर किसे नियुक्त किया है? ऑप्शन इसका राइट है ऑप्शन है सुधा बालाकृष्णन को। किसको? सुधा बालाकृष्णन। देखिए दोस्तों आरबीआई ने सुधा बालाकृष्णन को अपना पहला चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया है। सुधा अभी तक नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड की वाइस प्रेसिडेंट रही हैं। ठीक है, और दोस्तों प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। टारगेट रखते हैं बारह हज़ार लाइक्स का। आई होप यदि आपको वीडियो पूरे पहले पूरा देखिएगा, यदि आपको वीडियो पसंद आती हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा हौसला और उत्साहवर्धन बढ़ाने के लिए। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो एक हौसला बढ़ाने के लिए कमेंट भी ज़रूर कर दीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, इब्राहिम कैसेरी फोफाना ने किस देशों के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गिनी के रूप में। देखिए दोस्तों, गिनी राष्ट्रपति अल्फा कोंडे ने राजनयिक तनाव के बीच इब्राहिम कैसोरी फोफाना को देश का नया प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। इसके अलावा दोस्तों फोफाना ने यह पद मेमेली यौला के स्थान पर ग्रहण किया। किसके स्थान पर? मेमेडी यौला के स्थान पर ग्रहण किया है। और फोफाना इससे पूर्व सरकार में निवेश और सार्वजनिक निजी भागीदारी मंत्री के पद पर थे। तो इब्राहिम कैसोरी फोफाना किस देश के प्रधानमंत्री रूप में शपथ ली है? गिनी के प्राइम मिनिस्टर के रूप में, ठीक है। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईपीएल 2018 में किसे इमर्जिंग प्लेयर ऑफ द पुरस्कार दिया गया है? तो दोस्तों आईपीएल 2018 में द इमर्जिंग प्लेयर का पुरस्कार किसे दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऋषभ पंत को, यानी ऑप्शन डी राइट है, ठीक है। देखिए दोस्तों आईपीएल 2018 में द इमर्जिंग प्लेयर का पुरस्कार ऋषभ पंत को दिया गया है। किसको दिया गया है? ऋषभ पंत को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किस टीम ने आईपीएल का ग्यारहवां संस्करण जीता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आईपीएल का ग्यारहवां संस्करण दोस्तों चेन्नई सुपर किंग ने जीता है। किसने? चेन्नई सुपर किंग। देखिए दोस्तों मई 2018 में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में आयोजित आईपीएल फाइनल में चेन्नई सुपर किंग ने सनराइजर्स हैदराबाद को आठ विकेट से हराकर आईपीएल क्रिकेट खिताब तीसरी बार जीत लिया है। तीसरी बार है जबकि इसने चेन्नई सुपर किंग ने जीता है। किसको हराकर? सनराइजर्स हैदराबाद को हराया है। और ये भी कई बार पूछ लेता है कि इस स्टेडियम में मैच खेला गया था, कहाँ खेला गया था। तो खेला गया था मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में, तो आपको स्टेडियम भी याद रखना है। निम्नलिखित में से किस टीम ने आईपीएल ग्यारहवां संस्करण जीता है? चेन्नई सुपर किंग ने सनराइजर्स हैदराबाद को हटाकर, और ये चेन्नई के दोस्तों तीसरी बार इसने खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन है, कौन 8000 मीटर से ऊंची छह चोटियों पर फतेह करने वाला सबसे कम उम्र का पर्वतारोही बना है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अर्जुन वाजपेयी। देखिए दोस्तों भारतीय पर्वतारोही अर्जुन वाजपेयी 8000 मीटर से ज़्यादा ऊंचे छह शिखरों को फतेह करने वाले सबसे युवा पर्वतारोही बन गए हैं। सिर्फ 24 साल की उम्र में उन्होंने यह कारनामा कर दिखाया है। तो 8000 मीटर से ऊंची छह चोटियों पर फतेह करने वाला सबसे कम उम्र का पर्वतारोही कौन बने हैं? Arjun Vajpayee ji. Option D right है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दोस्तों, कौन सा लैटिन अमेरिकी देश नाटो में शामिल होने वाला पहला देश बन गया है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी कोलंबिया। देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति जुआन मैनुअल सेंटोस ने घोषणा की कोलंबिया जल्द ही औपचारिक रूप से उत्तरी अटलांटिक संधि यानी नाटो में शामिल हो जाएगा और नाटो में शामिल होने वाला लैटिन अमेरिकी राष्ट्र बन जाएगा, पहला लैटिन अमेरिकी राष्ट्र बन जाएगा, ठीक है। तो कौन सा लैटिन अमेरिकी देश नाटो में शामिल होने वाला पहला देश बन जाएगा? कोलंबिया, यानी ऑप्शन भी राइट है। अगला क्वेश्चन है, बारबाडोस की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बन गई हैं? दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मिया मोटले। देखिए दोस्तों, कैरिबियाई द्वीप में स्थित देश बारबाडोस ने वर्ष उन्नीस में यूके स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद पहली बार किसी महिला को प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है और यह सम्मान मिया मोटले को प्राप्त हुआ है। तो बारबाडोस की पहली महिला पीएम कौन बन गई हैं? तो पहली महिला प्राइम मिनिस्टर बन गई मिया मोटले, यानी ऑप्शन सी राइट है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के फ्रेमवर्क में चौंसठवां हस्ताक्षरकर्ता बन गया है? दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी नीदरलैंड। देखिए दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रूट ने हैदराबाद हाउस में द्विपक्षीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर व्यापक चर्चा की। इसके साथ ही नीदरलैंड अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की सदस्यता लेने वाला चौंसठवां देश बन गया है। ठीक है, तो कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के फ्रेमवर्क समझौते का चौंसठवां हस्ताक्षरकर्ता बन गया है? तो बन गया है नीदरलैंड। और नीदरलैंड के प्राइम मिनिस्टर कौन है? Mark Rutte. अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन से देश नीदरलैंड के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं? नीदरलैंड के वर्तमान प्राइम मिनिस्टर कौन है दोस्तों? वो मार्क रूट, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2018 किसने जीता है? तो प्रतिष्ठित मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2018 किसने जीता है? ओल्गा टोकारजुक ने। ठीक है, इनको उनके उपन्यास फ्लाइट्स के लिए। ठीक है, तो प्रतिष्ठित मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार किसने जीता है? ओल्गा टोकारजुक ने फ्लाइट्स के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में 60 साल और उससे अधिक आयु के सभी वरिष्ठ नागरिकों को पेंशन प्रदान करना शुरू किया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन सी असम। ठीक है, देखिए दोस्तों, असम सरकार ने राज्य के 16 लाख वरिष्ठ नागरिकों को पेंशन उपलब्ध कराने का निर्णय लिया है। जो वहाँ के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल ने वरिष्ठ नागरिकों को सशक्त बनाने के लिए पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग से इस दिशा में आवश्यक कदम उठाने को कहा है। और इस पहल के तहत राज्य सरकार 60 वर्ष और उससे ऊपर की आयु वाले सभी वरिष्ठ नागरिकों को पेंशन उपलब्ध करवाएगी। तो किस राज्य की सरकार ने हाल ही में 60 साल और उससे अधिक आयु के सभी वरिष्ठ नागरिकों को पेंशन प्रदान शुरू किया है? ऑप्शन सी असम सरकार ने। अगला क्वेश्चन दोस्तों, 23 मई 2018 को कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो दोस्तों 23 मई 2018 को कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? ऑप्शन सी जी परमेश्वर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राजेंद्र सिंह को, यानी ऑप्शन सी राइट है। ठीक है, देखिए दोस्तों, हॉकी इंडिया के अध्यक्ष रूप में राजेंद्र सिंह को नामित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, यरूशलेम में अपना दूतावास खोलने वाला पहला देश कौन सा है? तो यरूशलेम में अपना दूतावास खोलने वाला पहला देश है दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी ऑप्शन डी राइट। देखिए दोस्तों, पराग्वे ने 21 मई 2018 को यरूशलेम में अपने दूतावास का उद्घाटन किया है। इस प्रकार यह तीसरा देश ऐसा देश बन गया जिसका दूतावास तेल अवीव से यरूशलेम में शिफ्ट किया गया है। यरूशलेम में अपना दूतावास खोलने वाला पहला देश अमेरिकी है। तो अमेरिका यरूशलेम में अपना दूतावास खोलने वाला पहला देश संयुक्त राज्य अमेरिका बन गया है। क्वेश्चन दोस्तों, इकहत्तरवें कान फिल्म समारोह में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार पाल्म डी और जीता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन डी शॉप लिफ्टर्स। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया के पहले फ्लोटिंग परमाणु ऊर्जा स्टेशन का अनावरण किया है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रूस ने। देखिए दोस्तों, रूस ने अपने पहले तैरते हुए यानी फ्लोटिंग परमाणु ऊर्जा स्टेशन का अनावरण किया है। अब तक किसी देश के पास ऐसा संयंत्र नहीं है। इसे न्यूक्लियर पावर फर्म रोसाटोम ने सेंट पीटर्सबर्ग में तैयार किया है और यह मई 2018 में मुर्मांस्क पहुंचा है और यहाँ परमाणु ईंधन लोड होने के बाद यह पूर्वी साइबेरिया के लिए रवाना होगा। तो किस देश ने दुनिया के पहले फ्लोटिंग परमाणु ऊर्जा स्टेशन का अनावरण किया है? तो ये किया है रूस ने, यानी अपने पहले तैरते हुए परमाणु ऊर्जा स्टेशन का अनावरण रूस ने किया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, माउंट एवरेस्ट पर फतेह पाने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय महिला का क्या नाम है? तो माउंट एवरेस्ट पर फतेह पाने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय महिला का नाम दोस्तों ऑप्शन सी शिवांगी पाठक। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों छब्बीसवें नंबर का, ललित कला अकादमी के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ललित कला के अकादमी के नए अध्यक्ष के रूप में दोस्तों उत्तम परचने को नियुक्त किया गया, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखो दोस्तों, राष्ट्रपति ने उत्तम परचने को ललित कला अकादमी के नियमित अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। परचने मशहूर कलाकार और मूर्तिकार हैं। इस समय वह कला अकादमी गोवा की सलाहकार समिति के सदस्य थे और जन सेवा सहकारी बैंक बोरीवली के निदेशक तथा पी एल देशपांडे राज्य ललित कला अकादमी के सलाहकार सदस्य हैं। तो ललित कला अकादमी का नए अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया? उत्तम परचने को। अगला क्वेश्चन दोस्तों, उल्लेखनीय गीतकार, कवि, राजनेता का नाम बताएं जिनका हाल ही में मध्य प्रदेश में निधन हो गया है। तो राइट आंसर है ऑप्शन है नंदराम दास वैरागी। देखिए दोस्तों, प्रसिद्ध कवि, लेखक तथा पूर्व सांसद नंदराम दास वैरागी, जिन्हें बाल कवि वैरागी के नाम से भी जाना जाता था, उनके गृहनगर मानसा मध्य प्रदेश में निधन हो गया। वह सतासी वर्ष के थे। बता दें दोस्तों वह वर्ष 1980 से उन्नीस सौ चौरासी तक मध्य प्रदेश के मंत्री रहे और वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ नवासी तक लोकसभा के सदस्य रहे और वह बाद में राज्यसभा के भी सदस्य रहे थे। तो लेखनी गीतकार, कवि, राजनेता का नाम नंद रामदास बैरागी, जिनका मध्य प्रदेश में निधन हो गया, इनके बाल कवि बैरागी ना, नाम से भी जाना जाता था। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अमेरिकी सीनेट ने किन्हें इंटेलिजेंस एजेंसी की पहली महिला निदेशक बनाए जाने की पुष्टि कर दी है? तो राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन है जीना हॉस्पेल। ठीक है, देखिए दोस्तों, अमेरिका सीनेट ने जीना हॉस्पेल को सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी का अगला निदेशक बनाए जाने की पुष्टि कर दी है और वह सी आई ए की पहली महिला निदेशक होगी। तो अमेरिकी सीनेट ने किन्हें सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी की पहली महिला निदेशक बनाए जाने की पुष्टि कर दी है? जीना हॉस्पेल ने। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किन्हें दूसरे कार्यकाल के लिए आईसीसी अध्यक्ष के रूप में निर्विरोध निर्वाचित किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है शशांक मनोहर। ठीक है, तो दोस्तों ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट था, इसको मैं यहीं पे एंड कर रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाती। यदि आपको दूसरा वीडियो चाहिए तो कम से कम दस हज़ार लाइक्स कर दीजिए। यदि आप दस हज़ार लाइक्स कर देंगे तो मैं समझ जाऊँगा कि आपको दूसरा पार्ट इसका चाहिए और मैं और क्वेश्चन ऐड कर लूँगा यदि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, प्रयास हमारा कैसा लगा, और यदि आपको सेकंड पार्ट चाहिए तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा। ठीक है, और आप हमें Instagram पे follo कर लीजिए। यदि आपको कोई भी सवाल या सुझाव मुझसे पूछना है तो आप हमें Instagram पे follo कर लीजिए, उसकी भी आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। साथ ही साथ आप अपने Instagram से Online Study Point सर्च करिएगा, उसमें आप follo कर लीजिएगा यदि आपको कोई भी सवाल सुझाव पूछना हो।
ठीक है दोस्तों, यदि आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो चैनल Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहे। नेक्स्ट पार्ट के लिए आप बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आपको वीडियोज़ मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, वंदे मातरम।